दोस्तों welcome to my YouTube channel. तो दोस्तों, आप लोग को आज एंटीसेप्टिक के बारे में कुछ अच्छा सा बात बताने वाले हैं। तो दोस्तों, चलते हैं एंटीसेप्टिक के बारे में जानते हैं। तो एंटीसेप्टिक जो होता है हमारा, वो एंटीसेप्टिक जो होता है हमारा एक केमिकल होता है जो कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म को किल करता है, ग्रोथ जो उनका प्रिवेंट करता है, बचाव करता है या किल कर देता है ग्रोथ ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म को। एंटीसेप्टिक अप्लाइड किया जाता है living tissue such as wounds, cuts, ulcer and disease skin surfaces. Wounds मतलब होते हैं घाव और कट्स मतलब होते हैं जिसके चोट वोट लग जाता है उसको कट बोलते हैं दोस्तों। अल्सर मतलब होता है छाले, डिजीज स्किन सरफेसेस मतलब मतलब जब बीमार स्किन, बीमारी वाली स्किन होता है उसके सरफेसेस पे भी यूज होता है। और एग्जाम्पल जो होता है फ्लोरासिन होता है, सोफ्रामाइसिन होता है, E T C. This are not in ingested like antibiotic, मतलब ये एंटीबायोटिक की तरह नहीं होता, इंगेस्टेड नहीं होता है दोस्तों। Commonly use antiseptic Dettol is a mixture of chloro chloroxylenol and terpineol terpineol use antiseptic terpineol. दोस्तों ये जो होता है हमारा डेटॉल मतलब कॉमनली यूज किया जाता है, ज़्यादातर यूज किया जाता है डेटॉल, जो मिक्सर होता है क्लोरो ऑक्सीलिनॉल एंड टर्पिनॉल टर्पिनॉल का। और बेथिनॉल जो होता है the compound is called bethanal. All जब लगा रहा है दोस्तों तो समझ लो उसमें अल्कोहल है, और जब ए एल लगा रहा है तो समझ लीजिए अल्डिहाइड है। तो दोस्तों is added to soap to impart impart antiseptic properties. ये सोप मतलब साबुन में ऐड किए जाते हैं जो कि इसमें भी एंटीसेप्टिक की प्रॉपर्टीज़ होती हैं दोस्तों। और आयोडीन जो होता है हमारा दोस्तों पावरफुल एंटीसेप्टिक होता है। इट्स दो से तीन percent solution in alcoholic water mixture is known as tincture of iodine. दो से तीन परसेंट जो सोल्यूशन होता है अल्कोहल के वाटर मिक्सर में वो टिंचर ऑफ आयोडीन कहते हैं उसको, वो टिंचर ऑफ आयोडीन कहलाता है। इज़ अप्लाइड ऑन वुंड्स, मतलब ये घाव पे अप्लाई किया जाता है दोस्तों। Iodoform is also use as an antiseptic for wounds. Iodoform जो होता है हमारे दोस्तों ये भी एंटीसेप्टिक की तरह यूज किया जाता है फॉर मतलब के लिए, वाउंड्स के लिए, मतलब घाव के लिए। Boric acid in dilute aqueous solution is weak antiseptic for eyes. Boric acid जो होता है डाइल्यूट एक्वस सोल्यूशन होता है दोस्तों, और वीक एंटीसेप्टिक फॉर आइज़ के लिए होता है, आँखों के लिए होता है दोस्तों। Thank you.